सद्गुरू आपने जिक्र किया है कि आप एक समय में 14 अलग अलग चीजे एक साथ कर सकते हैं तो हम सब ये जानने के लिए बहुत उच्छुक हैं कि हम अपने शरीर और दिमाग दोनों के मामले में ऐसी शमता कैसे पा सकते हैं ओ, जिसने भी का, मैंने तो कभी ऐसा नहीं का, खेर, क्या आपके पास लिवर है? हाँ, है काम करता है? हाँ क्या आप जानते हैं कि इस समय वो कितने स्थरों पर काम कर रहा है? आपका लिवर जो कर रहा है, वो उससे कहीं अधिक जटिल है, जो आपका दिमाग कर रहा है क्या आप जानते हैं? बिना दिमाग वाला लिवर अगर इतनी सारी चीज़ें कर सकता है, तो दिमाग वाला प्रनीत कितनी चीज़ें कर सकता है? नहीं, मैं बात कर रहा था, काम के बारे में नहीं हाँ, काम भी संभव है आपको ये समझना होगा एक गोल ग्रहपर, जो इस समय घूम रहा है हलो, क्या आप एक गोल ग्रहपर है? घूम रहा है? ज्यादा तर लोग ये नहीं समझते जब तक कि वो किसी चीज के नशे में धूत नहीं होते या फिर उन्हें कोई बिमारी न हो जाए फिर अचानक आप पाते हैं, कि धर्ती गोल है क्या आपको पता है, एक इनसान के लिए कितना जटल काम है एक खास लैटिट्यूट पर एक गोल धर्ती पर चलना आप किसी बच्चे से पूछिए, जो मान लीजिए, एक साल का है वो जानता है कि ये काम कितना जटल है आपने देखा है मगर जैसे ही आप चलना सीख लेते हैं आपको लगता है कि ये कुछ भी नहीं है आप चल चल कर परिशान हैं आप कार चलाना चाहते हैं, मोटर साइकल चलाना चाहते हैं मगर चलना बहुत जटल प्रक्रिया है 14 नहीं हजारों अलग अलग काम आपके घुटने, आपका दिमाग, आपके शरीर के द्रव, हर समय करते रहते हैं अगर आप इन चीजों को जागरूकता के साथ कर सकें तो आप हजारों चीजे करेंगे आप वैसे भी कर रहे हैं लेकिन अगर आप इसे जागरूकता के साथ चला सकें तो आप एक साथ हजारों चीजे कर सकें तो मैं बस दिमाग के अलग-अलग चैनलों की बात कर रहा था, जिसे वास्तव में आपको चलाना नहीं पड़ता, आपको बस शुरू करके छोड़ देना है, वो अपने आप चलता रहेगा पड़ोस की लड़की के बारे में सोचने के लिए, क्या आपको हर बार शुरूआत करनी पड़ती है? नहीं, एक बार आपने उसे देखा और वो खुद बखुद चलता रहता है, क्योंकि आप उसकी ओर आकरशित हैं अगर आप एक ही समय दस अलग-अलग चीजों की ओर आकरशित हैं, तो दिमाग दस अलग-अलग चैनल बना कर उन्हें चालू रखने के काबिल है गनित की एक जटल समस्या, कोई समवेदना, संगीत, राग, ये, वो, सौ चीजें एक ही समय पर क्योंकि इंसानी दिमाग इतना ही जटल है, इस जटलता का इस्तिमाल आप खुद को पागल बनाने के लिए कर सकते हैं, बेलगाम विचारों और भावनाओं से, या अगर आप उसका फाइदा उठाएं, तो ये ऐसी चीजें कर सकता है, जिसकी किसीने कलपना भी नहीं की हो तरीके को देख कर बता सकते हैं, कि वो शारेरिक रूप से फिट है या नहीं, आया ना, शरीर पर काम किया गया है, या आप देख सकते हैं, सिर्फ चलने के तरीके से, इसी तरह, मन पर काम किया गया है या नहीं, आपकी उर्जा पर काम किया गया है या नहीं, ये भी साफ शायद ज्यादतर लोग इसे देख न पाएं, लेकिन अगर आप ध्यान दें, तो आप देख सकते हैं, फिलहाल, ज्यादतर इंसानों के साथ समस्या ये है, कि हमने आपको एक सूपर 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 कंप्यूटर दिया है, इस धर्ती पर सबसे जटल मशीन ये मानव तंत्र है, मैं आप से पूछ रहा हूँ, क्या आपने यूजर्स मैन्यूल पढ़ा है? हलो? नहीं, आप कब पढ़ेंगे? आखरी दिन? जब मैं ये मूर्खता पून चीज देखता हूँ, लोग मरते समय गीता पढ़ते हैं, मैं कहता हूँ, आप आखरी दिन यूजर्स मैन्यूल पढ आपको उसे पहले तीन दिन के अंदर पढ़ लेना चाहिए, तो मैं आपको कोई ग्रंथ पढ़ने के लिए नहीं कह रहा हूँ, ये एक जीविद ग्रंथ है, क्या आपको सक्षम नहीं होना चाहिए इस ग्रंथ को पढ़ने में, ये समझने में कि इसकी प्रकृती क्या है, इसकी पूर्णक्षमता क्या है और उसे खोजने में, क्योंकि ये जीवन इसके या उसके बारे में नहीं है, ये जीवन इसके बारे में है, इसका कोई विकल्प नहीं है, बस इतना है कि आप इस जीवन को किसी और चीज़ का दास बना सकते हैं और सोच सकते हैं कि ये उसके चाहते हैं, आप चाहते हैं कि ये अच्छा जीवन जीए, आप चाहते हैं कि ये प्यार का अनुभव करे, आप चाहते हैं कि ये खुशी का अनुभव करे, आप चाहते हैं कि ये सारी चीजे करे, बाकी सबी चीजें सिर्फ सहायक हैं, ये असली चीज है, है ना, तो अगर ये असली चीज है, तो क्या इस पर थोड़ा ध्यान देना चाहिए? थोड़ा ध्यान देने का अर्थ ये नहीं है कि आप शीशे के आगे खड़े ओकर लगतार अपनी त्वचा पर ध्यान देते रहें. क्या आपको हर उस आयाम पर ध्यान नहीं देना चाहिए जिससे ये इंसान पना है? कौन सी चीज इस जीवन को चलाती है? और कैसे? अगर आप समझ लें कि कौन सी चीज इसे चलाती है, तो आप इसे जबरदस तरफतार पर दोड़ा सकते हैं. अगर आप इसे जबरदस तरफतार पर दोड़ा सकें, तो 14 चीजें क्यों आप और भी ज्यादा कर सकते ह झाल झाल